बेलकम टू सुपर फर्स्ट इंगली सखेट भी दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे idioms and phrases के बारे में देखिए आपका एक्जाम आ रहा है और उस एक्जाम के लिए यह वैस्ट है एक्जाम कोस्ट गार्ड का भी तो भी आप इन जितने भी इडियम सापको बताई जा रहे हैं उनको आप जरूर देख लिए देखिए बहुत सारी इडियम मैंने अलग-अलग बुक्स में देखे जो अलग-अलग एक्जाम में आये हुए थे लेकिन सारे क्वेशन में यह आप नहीं लेने वाला सिर्फ आपको 100 आपको इडियम सेंट फ्रेजिस दूँगा उनको आप याद करके जाना जैसे आप औरों को भी याद करें त मतलब flogging a dead horse मतलब कोई मर गया एक घोड़ा और उसको आप क्या flog कर रहे हो उसे आप मतलब उठा रहे हो तो इसका मतलब क्या होज़ेगा wasting time in useless efforts यानि कि बेकार काम के अंदर आप समय को क्या कर रहे हो बरवाद कर रहे हो क्योंकि मरा हुआ कभी जग नहीं सकता उठ नहीं इंपोटेंट है by fits and starts इसका मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज जब regular नहीं होती है irregularly उसे बोलते है अन्या मेतता जो regular नहीं हो उसे बोलते है by fits and starts ठीक है समझ में आगे इनको आप याद कर लिजेगा जो important है उन्हीं को मैंने लिख लिया है आगे question all लिया है कि in cold blood इसका मत मतलब है in cold blood इसका मतलब होता है तो हमें बोल सकते थे कि गुस्ता आ गया और लडाई हो रहा था तो गर्म खून है और किसी को मार दिया तो तो चलो गलती हो भी सकती है लेकिन यह आपका cold blood है यानि क्या आप जान बूज करके कि किसी को मार रहे हो समझ में आ गया cold blood का कि to give a peace of mind इसका मतलब है देखें अगर आप अपनी घर पर लेट पहुंच रहे है या फिर आपके marks जो हो एक्जाम में अच्छे नहीं आ रहे है तो आपको क्या करेंगे your parents will give a peace of mind समझ में आ गया आपके जो पापा ममी है वो क्या करेंगे आपको a piece of mind mind का आपको एक हिस्सा देदेंगे मतलब एक हिस्सा तो वो अपनी पास रखेंगे जो दूसरा वाला जो गुस्से वाला जो हिस्सा है वो आपके ऊपर मतलब क्या करेंगे वो आपको फटकार लगा देगे ना तो उसे बोलते है to give a peace of mind मतलब हो गया कि थोड़ा सा गुस्सा जाहिर करना फटकार ठीक है कि बेटा और अच्छे से नम्मर लाओ ऐसे ऐसे करते हैं ना आगे एक क्वेश्ण और लिखा है मैंने कि देखेगा टॉकिंग थू हैट इसका मतलब है कि हैट के माधियम से आप बात कर रहें इसका मतलब क्या हो जाएगा इसका मतलब कि बकबास करना क्या हो पिसली वार एरफोर्स में आया था और इस वार आपके SSR में आया था पता नहीं मौर्णिंग शिफ्ट का या इवनिंग शिफ्ट उसमें आया था क्लोज शेव इसका मतलब बालवाल बचना ऐसे कैसे सर्जी देखो जैसे आप शेविंग कर रहें आप शेविंग करते याद कर लिना आजाएगा अगे दोको सफस्वां सफ्वां सफ्वां सचोइस का मतलब होता है नो रियल चॉइस एट-ऌल कोई बिकल्ब का नहवना उसी बोलते हैं हो प्वस्वां सचोइस अपनी कोई वी इच्छा नहीं है कोई कोई सबस्वां कश्य का मतलब हो गया के को कोई प्रवाब ने डालना मतलब have no influence कोई प्रवाब ने डालना अब एक बात हो दाईए यह सपोस करिएगा यह कोई आइसका पीस है अब आपने क्या किसको आप काट रहें लेकिन इसका कोई भी फरक नहीं पड़ रहा है कटी नहीं रहा तो इसका मतलब वही हुआ ना have no influence कोई भी प्रवाब ने डाल रहा है अगर कट जाता है तो प्रवाब डाल दिया अगर नहीं पढ़ रहा है मतलब क्या हुआ कि जो आपके द्वारा काम किया जा रहा है उसका अच्छा सा प्रवाब नहीं डाला जा रहा है समझ वारा है सपोस करिए आप देखे बहुत ज़ सपोस करिए आपके घर के बगल में मंदर बहां पर सेरावाली मया का मंदर है मतलब मैं ऐसे बोल सकता हूं कि आपने एक स्टोन लिया हाथ में और वह आपने फैक दिया इतना नजदीक है आपको यह पत्थर फैकेंगे तो वह सीधे आपके घर में जाके गरेगा तो इसका म आपने किया बढ़ना करते हैं यह इस परता बहुत जादा करना सकते हैं कि आपको अच्छा बाग शोर करना XV दूसरे को defeat कर सकें तो catch up with का मतलब होता है catch up with मतलब एक दूसरे को आप पगड़ा पगड़ी में लगे रहे तो उससे भी आगे जाने के लिए तो वह तैक compete with हो जाएगा अगे बढ़ जाते एक और मैंने लिए इसमें fall through का मतलब कह था fall through का मतलब होता है to fail असफल हो जाना fall का मतलब हो जाए गिर जाना तो अगर आप गिर जाएंगे suppose करिए आपको अगर running करना है और आप गिर गए तो इसका मतलब क्या हुआ आप fail हो गए दोस्तों यह ऐसा करना आप इनको एक बार note कर लेना किसी भी कि चुए की मतलब इनो इसमेल आना इसका मतलब हुआ तू सस्पेक्टर ट्रिक कुछ गलत है ऐसा कुछ महसूस कर लेना समझ मा गया तो इसका मतलब टू इसमेल आ रही है मतलब मामला कुछ गडवड है गडवड मामला है आगे एक और लिखा है मैंने red letter day इसका मतलब क्या ह होता है happy and significant day मतलब इसे गाला डे भी बोलते हैं यह भी आ गया है इसका मतलब क्या महत पूर्ड दिवस है कोई red letter day है जैसे 26 दनवरी पंद्र अगस्त यह क्या है यह सब रेड लेटर डे हैं उन्हें बोलते हैं गाला डे ठीक है मतलब क्या गाल बजाना तो गाल बजाना कब आप जो अच्छा दिन होगा तभी तो गाल बजाएंगे 26 दनवरी आगी तब आपने देखा होगा कि भारत में क्या हो तो एकदम शोर हो जाता है तो क्या है आप गाल बजाते हो तो वह गाल क्यों बजाएंगे क्योंकि अच्छा दिन होगा तभी हम गाल बजाएंगे ऐसे कोई प्राणा मेत्र है और आपको सब्सक्राइब चार से पांच साल हो गए अब भिषड़े हुए अब वो तुमारे साथ 10th में या फिर 12 दें पढ़ता था और अब आपकी नौकरी लगई या फिर पढ़ रहे हैं दस से 5-6 साल का वक्त हो गया बाई चांस आप मिलगे समझ मतलब एक तम दौड लगा दोगी हाई कैसे हो चका चक ऐसे करके आपको याद करना है आगे देखो टर्ण डाफियर इसका मतलब गया अनू सुना कर दिना डेस सब्सक्राइब कर दिना मतलब टर्ण डाफियर यार एक बात दाओ सुनने के लिए आपको डाफियर का जरूत प्रण डाफियर आपको सिर्फ कान लगा लेकिन आपने क्या किया किसी ने बोला कि बिटा ऐसा करो अब चूटा सा बच्छा है ना अब उससे आप बोले गया कि बिटा ऐसा को दूद पीलो या फिर दूद रखा हुआ वो पीलो तो नहीं पिएगा ना मतलब क्या हम उसको स आपकी साइड में कर दिया जाएगा तो इसका मतलब है कि आपको नहीं सुन पाएगा इसका मतलब अंसुना कर दिया जाएगा ऐसे करके थोड़ा सा कानी रिलेट करोगे ना समझो को इन वर्ड को तो ओटोमेटिकली याद हो जाएगा बट यह थोड़ा सा प्रैक्टिस की जरूत पड़ता है थोड़ा सापको एक दो बार पढ़ना पड़ेगा बाकी ओबरॉल हो जाता है कोई दिक्कत नहीं आएगा एक और देखो आट स्नेल पेस देखो स्नेल पेस का मतलब होता है बहुत धीमी गती से आपको इभी काम कर रहे हैं आपने देखा होगा आपका इ आपको पढ़ना है अच्छी तरह से तो अब क्या करेंगे आपकी जो स्पीड है वो बरकुल धीमे धीम हो जाएगी हो जाएगी नहीं हो जाएगी जब आप पिल्ग्रिमेज सपोस करो पिल्ग्रिम कर रहे हैं मतलब आगरा से करो ली जा रहे हैं केला मया कीजे अब वहां जाएगे तो क्या हो जाएगा जब आप स्टार करेंगे पॉइंट में तो आपका स्पीड काफी अच्छा हुआ लेकिन सब्सक्राइगा पहुंचेंगे तो क्या हो जाएगा आपकी जो गति वह बहुत धीमी हो जाएगी धीर है क्योंकि आपके मतलब काफी दूर है और है आपका पापा जी पूछ रहें और उनका जूता बगल में रखा है तो वह क्या होगा आपसे पूछी आपके रिजल्ट क्या हुआ तो आप उस तरहीं पर क्या आपकी जो कंडिशन रहेगा एकदम परफ्लेक्स रहेंगे कंफ्यूज रहेंगे बताओं ना बताओं पजल रहेंगे मतलब क्या एकदम आपकी जो कंडिशन है वो सही नहीं रहेगी क्योंकि जूता सामने है अब उनको गुस्ता आएगा ना मतलब दो तीन साल से आप पढ़ाई कर रहे कि अगर कोई भी कोई स्लोक लिखा हुआ है कोई दोहा लिखा हुआ है अब दोहे को आप पढ़ तो लिया लेकर उसके अंदर का जो मतलब है उसको समझना डाट स्कॉल्ड रीड बिट्वीन दा लाइंस समझ में आ गया ना देखो आप इनको अगर में अगर थोड़ा इज है है एक आदमी जो के कौई का आदमी गली के अंदर आदमी या कली के अंदर न रहीगा ओरिनरी पर सं रहेगा यस और नो हुआ न इंदर कोई कोई बीकॉमन पर्सण है ना इसे तो इस चीज़ को समस्झे लिए का मतलब कोई भी कॉमन भी आगे देखो लेडाउन आमस का मतलब क्या हो गया आपने अपने जो आंसे जो आपकी बोजाएं हैं वह आपने क्या देखिए लेडाउन कर दी नीचे जुकार दी डाल दी इसका म समय के लिए आपको तसली देदी जाएगी जैसे कोचिंग सेंटर में होता है हाँ बीटा आप आजाओ मुझे ना आप पांच यहार देतो दस यहार देऊ चिंता मत को आपका स्लेक्शन पूरा हो जाएगा और जब हम यहां पर है ना तो चिंता क्यों करते हो देखो कोचिंग क्या वोलते मुझे नहीं पता मैं कुछ कहता हूं ऐसे बारे में लेकिन मैं यह चाहूंगा कि अगर आप मेनद करने वाले बच्चे ना तो सच बता हूं आप यूटूब से भी पढ़ सकते हैं बहुत सारी आर अच्छे-चे टीचर से आप यूटूब पर पता है बहुत कम अच्छी चीज़ा आगे तो यूमन सविसे का मतलब क्या तो यूमन सविसे का मतलब उतकरस्टकार काफी अच्छा यह याद कल दिएक इडियम से बहुत प्यारा वर्ड शोशल बर्क करना सामाजी कारे करना पता है सामाजी कारे जब आप करोगे उसके बाद आपको तसल्ल मिलेगी ना वो जूटी तसल्लिम नहीं होगा उसे आप फुली साटेस्टेस्टेक्शन होगे मतलब क्या होगा यदि आप सोशल जैसे माली से यदि आपके किसी व्यक्ति के बहुत बहुत गरीव है खाने के लिए कुछ नहीं उसके पास पढ़ाने के लिए पैसा नहीं है सबसे बड़ी बात क्या होता है सेल्फ सटेस्रेक्शन अपने अंदर अपनी उजजत का होना वो ता है топ जरूर करए कुछ नो कुछ आप जरूर करेगा आगे देखो soft option का मतलब क्या होता है आसान से बिकल्प दे दिया मतलब क्या हो जाएगा कि अगर आप किसी ने पूछा कि भारत की राजदानी क्या है तो किसी ने बुला कि दिली अब इसमें options दे दे मतलब सीधे सीधे आपका answer दे रखा है समझमारे नियार अब आपने देखा आपने reasoning में देखा होगा ABC अब इसमें लिख दिया एक दो थीन और आगे दे रखा है DEF तो options दो दे रखे हैं 5 मतलब कुछ trick नहीं बनाया उसने कुछ मतलब work करके उसका cube करके फिर घटा कर कुछ आंसल लाए तो soft options का मतलब जो options हैं वो वही लगता है जो मेरे दिल को अच्छा लगता है तो उसे आप जरूर पढ़ लीजेगा जैसा आपने देखा पुरानी साल कि बहुत अच्छा score आपका किया गया था और अच्छे यह सारे सारे आ गये थे बहुत जल्दी आपको इसका second or third part जरूर मिल जाएगा तो इस entertainment था कि मुझे को भी अच्छा लगता चली मिलता हूं मैं आपको next अच्छी सी वीडियो के साथ तब औहां एक और ऐसा करना आप यह जो जितना आपने practice किया है आप ऐसा करो जो आपके कोई भी English की किताब हो उससे practice करो exercise थोड़ा लगाओ जब आपको यही वहां पर मिल जा तो आप हो सके तो जरूर करेगा तन्यवाद